आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ mutton keema की रेसिपी। तो आइए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ले लेंगे मटन। मटन यहाँ पर 500 ग्राम है mutton keema, और इसे हम अच्छे से धो के दोबारा फिर अपने मिक्सर में थोड़ा सा पीस लेंगे। और फिर उसके बाद हम कढ़ाई में तेल डालेंगे। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो उसमें हम कीमा डाल देंगे। और सारे कीमा डालने के बाद फिर इसमें हम थोड़ा सा नमक डालेंगे। यहाँ पर मैंने हाफ टी स्पून डाला है नमक। और फिर इसमें हम डाल डाल देंगे थोड़ा सा हल्दी का पाउडर। हल्दी पाउडर डालने के बाद फिर इसे हम अच्छे से भून लेंगे। देखिए इस तरह से इसे हमें अच्छे से भून लेना है कीमा को। और फिर इसमें हम थोड़ा सा अब यहाँ पर हम डाल देंगे लाल मिर्च का पाउडर। लाल मिर्च का पाउडर भी यहाँ पर हम हाफ टी स्पून ही डालेंगे। देखिए कीमा अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। और फिर कुकर में हम डालेंगे तेल, और तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें हम डाल देंगे कटे हुए प्याज। यहाँ पर मैंने चार मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं स्लाइसेस में कटे हुए, और उसे हम डाल देंगे कुकर में और इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे। धीरे धीरे प्याज का कलर चेंज हो रहा है और प्याज जब गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तब फिर इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। देखिए प्याज का कलर चेंज हो चुका है तो इसमें हम थोड़ा पानी डाल देंगे। पानी इसलिए डालेंगे क्योंकि गैस ऑन है, नहीं तो प्याज ज़्यादा जल जाएगा। और फिर इसके बाद हम डाल देंगे यहाँ पर हाफ टी स्पून से कम यहाँ पर हम हल्दी ऐड करेंगे। और फिर वन टीस्पून यहाँ पर हम डाल देंगे लाल मिर्च का पाउडर, वन टीस्पून भुना जीरा पाउडर, और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हल्दी और मिर्च थोड़ा हम इसमें कम इसलिए डालेंगे क्योंकि कीमा में भी हल्दी मिर्च और नमक थोड़ा गया था, उसी हिसाब से हम इसमें हम मसाले में हम हल्दी और नमक ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने नमक भी हाफ टी स्पून से थोड़ा कम डाला है। और यहाँ पर हम भर के डाल देंगे थ्री टीस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट इसमें हम थोड़ा ज़्यादा डालेंगे इस, क्योंकि इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और फिर इसमें हम एक मीडियम साइज़ के जो प्याज हैं उसे पतले पतले पीसेज में काट के उस, इसमें हम डाल देंगे। और फिर उसे थोड़ा भूनने के बाद फिर इसमें हम कीमा डाल देंगे और इस कीमा को हम बहुत अच्छे से भून लेंगे।
देखिए कीमे को हमें बहुत अच्छे से भून लेना है और जब ये अच्छे से भून जाएगा तो थोड़ा इसमें हम देगी लाल मिर्च डाल देंगे। और इसके बाद फिर इसमें हम डाल देंगे पानी और इसे हम अच्छे से चला लेंगे। यहाँ पर हम एक गिलास पानी डालेंगे और फिर कुकर का ढक्कन बंद करेंगे, दो सीटी लगाएँगे, फिर थोड़ी देर बाद कुकर का ढक्कन खोल देंगे। देखिए यहाँ पर मैंने कुकर का ढक्कन खोल लिया है दो सीटी लगने के बाद और फिर दोबारा से इसको हम चढ़ा देते हैं गैस पर और इसका जो पानी है इस पानी को हम सुखा लेंगे। और यहाँ पर थोड़ा सा हम डाल देंगे गरम मसाला पाउडर। यहाँ पर मैंने हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर ऐड डाला है। देखिए इसको हम गैस में इसी तरह से भूनते रहेंगे, धीरे धीरे इसका पानी सूख जाएगा। और जब तक इसका पानी नहीं सूखेगा, कीमा तेल नहीं छोड़ेगा, तब तक हमें भूनते रहना है। देखिए इसका पानी सूख चुका है, कीमा तेल छोड़ दिया है। तो इसमें हम दोबारा से पानी डालेंगे। इसमें हम दोबारा इतना पानी डालेंगे जितना हमें इसमें ग्रेवी चाहिए, उसी हिसाब से आप इसमें पानी ऐड कीजिए ग्रेवी के हिसाब से। और फिर इसको हम गैस में चढ़ा देंगे और बहुत अच्छे से एक उबाल आने देंगे। जब उबाल आ जाएगा तो आंच को एकदम धीमी करके दो से तीन मिनट के लिए हम गैस में छोड़ देंगे। और उसके बाद देखिए कीमा रेडी है, इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में।